Nana patekar ने वो कर दिखाया जो बॉलीवुड इंडस्ट्री में आज के एक्टर्स तो कभी नहीं कर सकते। Sanjay Leela Bhansali इंडस्ट्री के वो डायरेक्टर हैं जिन्हें बहुत रिस्पेक्ट से देखा जाता है और ए लिस्टर्स भी उनकी फिल्म में काम करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। उन्हें इंतजार है कि कब Sanjay Leela Bhansali हमें चांस देंगे, क्योंकि उनकी फिल्मों में काम करना मतलब इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री में आपकी बातें या आपका नाम दर्ज होना तय है। कुछ इस लेवल की फिल्में Sanjay Leela Bhansali बनाते हैं। यही कारण है कि भंसाली को आज के एक्टर्स तो कुछ कह ही नहीं सकते हैं, कई एक्टर्स के लिए तो वो भगवान के बराबर है। लेकिन बात करें nana patekar की, तो nana patekar फिल्म इंडस्ट्री के इकलौते ऐसे एक्टर हैं जिन्होंने Sanjay Leela Bhansali को भी फटकार लगा दी, वो भी तब जब वो Sanjay Leela Bhansali की उस फिल्म में काम भी नहीं कर रहे थे। हाँ, ये जरूर है कि Sanjay Leela Bhansali ने nana patekar के साथ अपने करियर की शुरुआत की फिल्म khamoshi से, लेकिन उसके बाद नाना और Sanjay Leela Bhansali ने कभी साथ काम नहीं किया। इसी बीच अब nana patekar ने बताया है कि जब bajirao mastani फिल्म आई और malhari सॉन्ग आया, तब उन्होंने Sanjay Leela Bhansali को कॉल किया और उनकी फटकार लगाई। उन्होंने कहा कि मुझे ये malhari गाना बिल्कुल नहीं पसंद आया और इसीलिए मैंने भंसाली को फ़ोन किया और मैंने पूछा कि ये वाट लावली क्या है। उन्हें ये शब्द बिल्कुल पसंद नहीं आए और उन्हें गाने के जो लिरिक्स थे उनसे आपत्ति थी। यही बात Sanjay Leela Bhansali को nana patekar ने कही। nana patekar ने कहा कि किसी को अच्छा लगे, किसी को अच्छा नहीं लगे, लेकिन मुझे ये पसंद नहीं आया, इसीलिए मैंने ये बताने के लिए कि मुझे ये पसंद नहीं आया, मैंने ये भंसाली को कॉल किया। इस डिप्लोमेटिक इंडस्ट्री में जहां पर लोग बुरे और बहुत ही मीडियोकर वर्क की भी तारीफ कर बैठते हैं, अच्छा अच्छा बोल के अपना रास्ता निकाल लेते हैं, वहीं उस इंडस्ट्री में nana patekar थोड़े हटके हैं, जो बात कहते हैं खरी कहते हैं। शायद लोग फेस पर इस तरह की बातें सुनने के आदी नहीं है, लेकिन nana patekar जैसे कुछ और एक्टर्स इस इंडस्ट्री में हो जाए तो काम जो है वो और ज़्यादा निखर कर आएगा और एक टॉप नॉच वर्क हमारी इंडस्ट्री में होगा।